नमस्कार, आप देख रहे हैं Exam Tour. आपसे बता दें, खान सर के यहाँ मैथ्स का क्लास लेते हैं, पीके सर हैं मेरे साथ, और railway vacancy पर चर्चा करेंगे कि सर को उम्मीद थी कि बहुत ज्यादा वैकेंसी आएगी, ज्यादा संख्या रहेगा, एज में छूट मिलेगा, कैलेंडर भी जारी हो सकता है। क्योंकि इससे पहले सभी शिक्षक, पूरे पटना के, पूरे देश के शिक्षक मिलकर अभियान चलाए थे और उस समय बहुत बड़ा परिवर्तन हुआ और रेलवे के अन्य सभी आयोग के द्वारा बताया गया कि हम सब कुछ जारी करेंगे, लेकिन अभी तक वैसा कुछ नहीं आ रहा है। छह साल बाद वैकेंसी भी दिया गया और छह हजार भी नहीं है। इन सभी को देखते हुए आप जाइएगा तो पटना बोर्ड में जाइएगा तो आपको अड़तीस सीट मिलेगा। यहाँ का टोटल बिहार का यदि लोकसभा की बात कीजिएगा तो चालीस सीट हो जाता है। बहुत सारा समस्या है, पीके सर से जानेंगे। सर आपका स्वागत है Exam Tour में।
धन्यवाद।
सर railway vacancy इतना कम, अभ्यर्थी परेशान है साहब।
अभ्यर्थी ही नहीं, हम लोग भी शौक हो गए जब आया ना वैकेंसी देखे तो हमें तो लगा कि हो सकता है कि डिजिट में टाइपिंग वगैरह में दिक्कत हो और बहुत हाँ हाँ और बहुत सारा स्टूडेंट भी मिलने आया, लगता है कि सर पीछे से कोई जीरो छूट गया, हो सकता है जब ऑफिशियल नोटिस आएगा तो जीरो चिपका करके देगा, लेकिन ये वास्तव में इतना कम, ये सोचे ही नहीं थे कि इतना कम वैकेंसी आएगा।
टाइपिंग में हाँ।
जैसे बात को जब वैकेंसी निकाल रहे थे उनको पता ही नहीं कि ऑल ओवर इंडिया में वैकेंसी निकाल रहे हैं, कोई स्टेट लेवल या डिस्ट्रिक्ट लेवल पर नहीं निकाल रहे हैं। इंडिया में इसे तो अच्छा अपना बिहार वाले में देख रहे हैं कि डेढ़ लाख दो दो लाख वैकेंसी बिहार एसएससी में बारह बारह हजार लगभग क्या है, अभी पांच हजार किस लगभग छह हजार, छह साल छह हजार, दस साल में देते तो दस हजार वैकेंसी आता। लगता है आईएएस बनवा रहे हैं कि रेलवे ड्राइवर बनवा रहे हैं।
सर आ, दो करोड़ वाला का क्या होगा?
दो करोड़ वाला का सर सबसे पहले यह समझना है कि सर आईएएस के लिए प्रत्येक साल अब लगभग पंद्रह सौ चौदह सौ वैकेंसी आते हैं और आप एएलपी के लिए छह साल के बाद दे रहे हैं छह हजार और उसमें आईएएस में भी कभी कभी दो बार वैकेंसी आ जाती है। ये दो करोड़ जब इतना युवा हैं, जैसे अपना जिस समय सरकार अपना आए थे मोदी जी, मोदी जी को भी हम लोग धन्यवाद करते हैं, युवा के कारण आगे बढ़े हैं। हम लोग उस समय कहे थे कि प्रत्येक साल दस, दस लाख रोजगार देंगे प्रत्येक साल। ये कितना दस साल हो गया, लगभग एक करोड़ रोजगार होना चाहिए, तो जोड़ लीजिए कि कितना रोजगार है।
सर इसमें आप लोगों का क्या क्या डिमांड है? रेलवे में भर्ती जो आई है, एक तो सीट कम है, अभ्यर्थी ये भी मांग कर रहे हैं, लगातार कल ही से शुरू हो गया है, और क्या क्या मांग है इसमें अभ्यर्थी?
जिससे जैसे पहले भी हम लोग का मान मैंने कि सब है जो जैसा ही कुछ होता है रुक जाते हैं, पहले ही से हम लोग का मांग था। इससे पहले में एनटीपीसी में देखिएगा उस समय भी था कि हम लोग को कैलेंडर सबसे पहले जारी करिए, एक साल के बाद निकालिएगा, दो साल के बाद निकालिएगा, पांच साल के बाद या ना निकालिएगा, कुछ दूसरा ऑप्शन देखेंगे, क्योंकि छह साल इसी पर लगे हुए हैं कि आशा में कि अब railway vacancy आएगा तो बेरोजगारी का धब्बा मिटेगा। जितने बहुत सारे माँ बाप बुजुर्ग होकर के आंख उनका बाल बच्चों के लिए तरस रहा है कि रेलवे का आएगा तो हो सकता है कि अभी कुछ स्थिति सही हो। बहुत सारा ऐसा परिवार है सर कि दो वक्त का वो खाना बढ़िया से नहीं जुटा पाता है और अपना बच्चे को पटना में भेज करके पढ़ा रहा है इस आशा पर कि हो सकता है कि पंचवर्षीय योजना पर वैकेंसी आती है तो 2024 में अच्छे खासे वैकेंसी होंगे और हमारे भी बच्चे सिलेक्ट होंगे, जो इस स्थिति से गुजर रहे हैं उस स्थिति को ठीक किया जाएगा। लेकिन देख रहे हैं कैसा कैसा परिस्थिति हो रहा है।
सर एक तो छह साल बाद दिया जा रहा है, सीट भी कम है, आयु अब छह साल बच्चे जो पहले तैयारी कर रहे होंगे, जिस तरीका से आप कह रहे हैं कि bpsc हो गया या यूपीएससी हो गया, प्रत्येक साल दिया जाता है, इसमें जो छह साल बच्चा का एज गया वो किसके कारण गया?
जी सबसे पहले तो कोरोना में ही तो दो तीन साल गया। इस सबसे पहले इसमें हम लोग का दो तीन डिमांड है। सबसे पहले इंक्रीज करिए, जो एनटीपी जो आपका टेक्नीशियन वाले जो पोस्ट हटाए हैं उसको इंक्लूड करके हमेशा की तरह एएलपी टेक्नीशियन देते हैं और उसे दीजिए। और इसमें एज कम से कम दो साल बढ़ाइए, क्योंकि बहुत सारा गरीब ऐसा स्टूडेंट है कि एकदम दो साल के कारण, मतलब छह माह, दो माह, तीन माह के कारण इसमें बहुत सारे हैं जो फॉर्म फिलअप नहीं कर पाएंगे और वो अपना बेरोजगारी को धब्बा बेरोजगारी में ही रहने देगा, उसका बेरोजगारी का धब्बा नहीं मिटेगा। तो कम से कम दो साल एज बढ़ाएं और कैलेंडर जारी कर दें प्रॉपर कि दस साल के बाद हम वैकेंसी लेंगे तो दस साल दस वर्ष योजना पर हम लोग तैयारी करेंगे। और इनका इंक्रीज करना है, जैसे इसी पर चुप नहीं रहना। और एक है कि सिर्फ रेलवे वाले स्टूडेंट नहीं आवाज उठाए, एसएससी वाले स्टूडेंट हो, स्टेट लेवल वाले स्टूडेंट हो, जैसे एसएससी का कोई भी होता है आंदोलन तो रेलवे वाले भी साथ देते हैं और सब एकजुट होकर के इसमें साथ देगा तब काम चलेगा। और एक शिक्षक से भी नहीं होगा, छोटे बड़े सब शिक्षक को प्लेटफॉर्म पर आना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि एक शिक्षक हम लोग का एक स्टूडेंट नहीं, जैसे अभी ट्वीट हम लोग का लगभग दो मिलियन पहुंचने वाला है और इसमें भी बहुत सारा है जो सही मतलब दिशा में ट्रेंडिंग नहीं कर रहा, कभी वैकेंसी का स्पेलिंग गलत लिख रहा तो कभी रेलवे का स्पेलिंग गलत लिख रहा है, एलपी का कहाँ कैपिटल होना कहाँ। इसके लिए हम लोग प्रॉपर एक दो तीन दिन से ही वीडियो बना रहे थे कि सही दिशा में ट्रेंडिंग करवाना है, लेकिन तो पर भी हम लोग को गलत दिशा में ट्रेंडिंग के साथ अभी ट्रेंडिंग ओवन पर चल रहा है और दो मिलियन से ऊपर अभी भी हम लोग का ट्रेंडिंग।
जहां भी आप देखिएगा यदि इंक्रीज लिखना है तो उसमें आई कैपिटल रहेगा, रेलवे लिखना है तो उस पर आर कैपिटल रहेगा, वैकेंसी लिखना है तो वी कैपिटल रहेगा। कहीं भी किसी भी प्रकार
एएलपी में तीनों लेटर कैपिटल ए एल पी और विदाउट स्पेस, हैशटैग इंक्रीज में आई कैपिटल, बिना विदाउट स्पेस रेलवे में आर कैपिटल, एएलपी में ए एल और पी कैपिटल और वैकेंसी में भी कैपिटल।
हाँ। स्पेस, तो इस तरीका से लिखेगा। और एक बात कर बता दें, जो कर दिए हैं वो फिर से रिट्वीट करें, लगातार करें। उसमें आप पीएमओ को जोड़ सकते हैं एट द रेट करके, एट द रेट अश्विनी वैष्णव को जोड़ सकते हैं, एट द रेट रेल मंत्रालय को जोड़ सकते हैं। इस तरीका से करके आप लगातार जोड़ेंगे और एक ही ट्वीट करते रहे, वो चाहे किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं, चाहे आप रेलवे का तैयारी करते हैं या नहीं करते हैं, आप यदि अभिभावक भी हैं तो भी इस आवाज को मुखरता से उठाएं, क्योंकि छह साल बाद केवल मात्र इतना सीट दिया जाएगा तो कैसे होगा। क्योंकि प्रत्येक साल देखिएगा, बिहार की ही केवल बात करें तो यहां से ग्यारह से बारह लाख अभ्यर्थी केवल इंटर पास करते हैं। छह साल में आप जोड़, जोड़ सकते हैं साठ से सत्तर लाख अभ्यर्थी केवल यहां से होंगे। क्या होगा, क्या कंडीशन होगा? सर समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
थैंक यू आपको सब दर्शक को भी धन्यवाद। जय हिंद। लगे रहना है, जब तक इंक्रीज न करेगा तब तक लगे रहना। ऐसा नहीं कि आज ट्वीट कर दिए कल नहीं, जब तक नहीं आपका इंक्रीज पोस्ट करेगा तब तक हम लोग रीट्वीट, ट्वीट और फिर महा आंदोलन होता चलेगा। लेकिन अभी सबसे पहले ऑनलाइन, इसके बाद अभी फिजिकल प्रोटेस्ट में ज्यादा बहादुरी नहीं है, क्योंकि अभी फिजिकल प्रोटेस्ट हो जाएगा तो तुरंत कहेगा कि हिंदू विरोधी है, तुरंत हिंदू विरोधी नहीं। 22 के बाद फिर दूसरा अगर निर्णय लिया जाएगा उस समय हो सकते हैं अभी मोदी जी हैंगे जो अभी 22 तक व्यस्त हैं, 22 के बाद हो सकते हैं युवा को बारे में कुछ सोचे या राम भगवान को प्राण प्रतिष्ठा समय उनका अकल आए कि नहीं अभी हमारा देश में बहुत सारा बेरोजगार है उन पर काम किया जाए। और ऐसा नहीं कि इस पर एएलपी वाले बहुत सारे लोग हैं जो आईटीआई नहीं किए हुए हैं वो नहीं ट्वीट कर रहे हैं, नहीं, ये अगले वैकेंसी भी प्रभावित करेगा। जैसे ग्रुप डी का आने वाला है, मैक्सिमम वैकेंसी आते हैं 1 लाख, उसको 10 से 12 लाख, 10 से 12 हजार में समेट के रह जाएगा। एनटीपीसी का भी वैकेंसी आना है, तो जब अभी तक अब ना वो आवाज उठाइएगा तो अगला वैकेंसी पर भी बहुत प्रभाव पड़ने वाला है। इसीलिए सोना नहीं है, जग करके अपना ही नहीं, अभिभावक से भी निवेदन है कि वो भी ट्वीट करें, रीट्वीट करें और जितने स्टूडेंट कैटेगरी हैं वो सबको ट्वीट करना है। जिस स्टूडेंट के मोबाइल में एक्स हो गया, वो एक्स का मतलब वो एक्स नहीं समझना, इन बहुत बहादुर है सर पिकुलियर, वो एक्स नहीं, ट्विटर एक्स। अगर ट्विटर जिस मोबाइल में, जिन स्टूडेंट का मोबाइल में ट्विटर अभी भी डाउनलोड या अपलोड नहीं है, वो समझना है कि वो स्टूडेंट के नाम पर कलंक है, वो स्टूडेंट नहीं कलंक है। और टीचर भी वो कलंक है जिनके अभी ट्वीट नहीं किए, सब कलंक है। लेकिन सब आकर के एक साथ, अभिभावक भी स्टूडेंट भी सब एक साथ ट्वीट करें, 2 मिलियन पर पार होने वाला है। जितने ज्यादा हम लोग का ट्वीट होगा, ज्यादा आवाज उठेगा, सरकार तक आवाजें पहुंचेगी और हम लोग का डिमांड पूरा होगा। धन्यवाद, जय।